रिकॉर्डिंग ऑन। और यहाँ पे कहता है कि स्टोर वाइज हमारे डिपार्टमेंटल है, कैलकुलेट करना है प्रॉफिट थ्री डिपार्टमेंट, नेमली एक रेडियो डिपार्टमेंट है और एक रेफ्रिजरेटर डिपार्टमेंट है और एक वॉशिंग मशीन डिपार्टमेंट है, यानी इनका काम इलेक्ट्रॉनिक वगैरह का है। तो एक रेडियो डिपार्टमेंट हो गया, एक वॉशिंग मशीन और एक हो गया हमारा रेफ्रिजरेटर का। Separately for month Jan 2021 he inform that gross profit sales three department, बोलता है कि पहले वाले डिपार्टमेंट पे इतना कमाई है, दूसरे वाले पे इतना है, तीसरे वाले पे इतना है। यानी जिस सवाल में आपको ग्रॉस प्रॉफिट देगा ना, तो एक चीज ध्यान रखना, वहां पे आपको क्लोजिंग स्टॉक देखने को नहीं मिले शायद, क्योंकि ग्रॉस प्रॉफिट दे ही दिया तो आपको वहां से क्या निकालना पड़ेगा, क्लोजिंग स्टॉक बैलेंसिंग फिगर निकालना पड़ेगा। ठीक है, कहता है respectively on turnover indirect expense charge proportionate the department turnover. कहता है जितने भी हमारे इनडायरेक्ट एक्सपेंस है वो किसमें चार्ज होगा, टर्नओवर पे, यानी सेल्स के रेशो में बांटा जाएगा। द फॉलोइंग एक्सपेंस आपका डिपार्टमेंट का गिवन है, ओपनिंग स्टॉक गिवन है आपका, परचेजेस गिवन है आपका, डायरेक्ट एक्सपेंस गिवन है आपका, सेल्स। इसमें तो कोई समस्या ही नहीं है, हर डिपार्टमेंट का दे रखा है, बस लिखने की बात है। यहां पढ़ते हैं, कहता है total indirect expense for the month including those related departmental पचपन हजार रुपए है ऑन टोटल सेल्स। और टोटल सेल्स जो है वो है हमारा बीस लाख, टोटल सेल्स बीस लाख पचास हजार कैसे आएगा, इनको एक बार जोड़ो, ये कौन से महीने के कहता है, जैन, नहीं बन रहा। कहता है total indirect expense for the month Jan in आपका including those related to other department were पचपन हजार ऑन टोटल सेल्स। ओके, ये सिर्फ इस डिपार्टमेंट का खर्चा नहीं है, ये जो खर्चा दे रखा है पचपन हजार ये अदर डिपार्टमेंट से भी रिलेटेड है। टोटल सेल्स दे दिया। चलिए, prepare departmental trading and profit and loss account, ascertain the gross profit and net profit for after making ten percent reserve on stock at the end of the year. मजे की बात देखो, यहाँ पे सीधा बता दिया कि जो स्टॉक है उसके ऊपर टेन परसेंट का रिजर्व है, तो यहाँ पे जीपी रेशियो भी नहीं निकालना, सीधा जो क्लोजिंग स्टॉक है उसके ऊपर फटाफट टेन परसेंट, टेन परसेंट हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे। ठीक है, तो मैं यहाँ पे अगेन ट्रेडिंग पी एंड एल और जर्नल, जर्नल का तो यहाँ पे कुछ लग नहीं रहा, बाकी जर्नल में क्या जा सकता है, indirect expense P and L में डालेंगे, जर्नल का कुछ बात ही नहीं कह रहा है यहाँ पे। तो देख लेते हैं क्या क्या बनाएंगे हम। यहाँ पे तीन डिपार्टमेंट बन जाना है, इस सवाल को थोड़ा छोटा कर लेंगे।
एक डिपार्टमेंट, दो डिपार्टमेंट, तीन डिपार्टमेंट। अब ये तीनों डिपार्टमेंट इधर भी आ गया। चलिए सिंपल तरीके से देखते हैं। ये हमारा department trading and profit and loss account, ठीक है। सबसे पहले क्या लिख लें, टू ओपनिंग स्टॉक। क्या गिवन है ओपनिंग स्टॉक? यस गिवन है। कितने हैं? दो अस्सी और डेढ़ लाख। परचेज गिवन है, परचेज कितने गिवन है? चालीस हजार, बीच वाला चालीस है ना। डायरेक्ट एक्सपेंस, डायरेक्ट एक्सपेंस चालीस, तीन चार सौ और पंद्रह दो सौ। ये तो सिंपल, आपको ये तो समझ में आ ही रहा होगा। अब देखो मैंने यहाँ टोटल का कॉलम नहीं बनाया। कुछ बच्चे बोलेंगे सर कभी आप टोटल का कॉलम बना रहे हो कभी नहीं बनाना, हमें कैसे पता चलेगा? आपकी टोटल की कॉलम बनानी आपकी इच्छा है, आप बनाना चाहते हो तो बनाइए, नहीं बनाना चाहते तो मत बनाइए, कोई फर्क नहीं पड़ता टोटल के कॉलम से, ठीक है। मैंने सवाल नंबर वन में टोटल का कॉलम रखा था, टू में नहीं रखा, तो वो मेरी मर्जी है, मैं बना लेता हूँ कई बार स्पेस के अकॉर्डिंग, कई बार नहीं बनाता। सर डायरेक्ट एक्सपेंस के बाद सेल्स, सेल्स बाय साइड में आ जाएगा। सर सेल्स कितने का है? चार पचास। चार पचास के बाद कितना है हमारा, और क्या है?
तीन पचास, ठीक है। कहता है टोटल इनडायरेक्ट एक्सपेंस, यानी सर यहाँ से यहाँ तक देखा जाए तो ट्रेडिंग बन गया, और इसके नीचे का हिस्सा क्या होगा, पी एंड एल। कहता है total indirect expense for the month of Jan including those relating to the other departmental पचपन हजार रुपए के जनवरी में था, एंड टोटल सेल्स बीस हजार। मतलब कहने का मतलब है इतने सेल पे, इतने सेल पे इतने का खर्चा बना, लेकिन हमारा सेल्स तो ये है ना, तो हम इसको प्रोपोर्शनेटली बांटेंगे। और कहता है कि respectively turnover indirect expense charge proportionately turnover, जो सेल्स है उसके रेशो में करना है हमें। समझ रहे हो बात को? यानी सर आप समझिएगा इसको कैसे बांटेंगे। हमें सेल्स दे रखा है किस किस का डिपार्टमेंट का, रेडियो डिपार्टमेंट मैंने नाम नहीं लिखा, रेडियो, रेफ्रिजरेटर और क्या था एक washing machine, radio, refrigerator, washing machine, ठीक है। अब चलिए यहाँ बात कर रहे हैं सर किसका, एक तो रेडियो डिपार्टमेंट है, इसका सेल्स कितना है चार पचास, रेफ्रिजरेटर है इसका सेल्स कितना है पांच चालीस, और एक कौन सा है वॉशिंग मशीन है, इसका सेल्स कितना है तीन पचास। अगर इन सभी डिपार्टमेंट का सेल्स को मैं जोड़ दूं तो कितना सेल्स बन रहा है, तेरह लाख। हालाँकि ये जो खर्चे हैं वो जो खर्चे हैं वो इस रेशो में बट जाने चाहिए, पचपन हजार इस रेशो में। लेकिन क्या कहता है यहाँ पे, कहता है कि indirect expense for the month Jan including those related to other department, मतलब जो इससे और इससे अलग, टोटल कितने का पचपन हजार, और टोटल सेल्स पचपन हजार, यानी इतने सेल करने पे ये पचपन का खर्चा हुआ है, यानी आपका तेरह लाख चालीस हजार के खर्चे सेल करने पे खर्चा नहीं हुआ, ये ये कितने सेल करने पे हुआ है, ये बीस लाख पे। तो अगर हम रेशो निकालें तो बहुत सिंपल सी बात है कि भैया पचपन हजार का खर्चा हुआ और इसको डिवाइड अगर मैं बीस लाख पचास हजार कर दूँ तो एक रुपया पे खर्चा आ गया। ये मैं मान लो सिंपल सी बात है, ऐसे नहीं समझ में आ रहा, तो मेरे सौ रुपए का खर्चा हुआ और मेरा दो सौ रुपए का सेल करने पे खर्चा हो रहा है। अगर मैं दो सौ रुपए का सामान बेचूँगा तो सौ रुपए का मेरा खर्चा होगा। ध्यान देना, दो सौ रुपए का अगर मैं सामान बेचूँगा तो सौ का खर्चा होगा, तो एक रुपए का बेचूँगा तो कितना खर्चा होगा? नहीं समझ में आई बात। अगर सौ रुपए का सामान बेचोगे तो सौ रुपए का खर्चा आएगा, और एक रुपए का सामान बेचोगे तो कितने का खर्चा आएगा? एक का।
अगर सौ का सामान बेच रहे हो, सौ का खर्चा है तो एक रुपए का सामान बेचने पे एक का। ऐसा ही मैंने बोला दो सौ रुपए का सामान बेचोगे तो खर्चा आएगा सौ रुपए का, तो एक रुपए का सामान यानी दो रुपए का सामान बेचोगे तो खर्चा आएगा एक रुपए का, यही होगी ना बात। तो एक रुपए का सामान बेचोगे तो कितना खर्चा आएगा, पचास पैसे। तो आप कैसे निकाल पा रहे हो, डिवाइड करके। यानी जैसे ही आपने सौ डिवाइडेड बाई दो सौ किया तो पचास पैसे, ये कितने रुपए पे निकल गया, एक रुपए पे, ठीक है। अगर आपको एक रुपए पे खर्चा पता चल गया है तो आपको जो सेल्स इस डिपार्टमेंट का फिक्स करना है ना, इस डिपार्टमेंट का फिक्स करना है, वो चार पचास से मल्टीप्लाई करेंगे तो इस डिपार्टमेंट का आ जाएगा। ये खर्चा एक रुपए का आया तो इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका आ जाएगा, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आ जाएगा, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आ जाएगा। यानी तीनों डिपार्टमेंट का अगर मैं खर्चा निकालूं तो हालाँकि एक मैं करके दिखा देता हूं जो कि चार पचास होगा। तो चार पचास डिवाइडेड बाय पचपन हजार, ये आ गया हमारा बारह सौ तिहत्तर रुपए, सॉरी बारह हजार तिहत्तर, ये इस डिपार्टमेंट का खर्चा आया। कहने का मतलब है सर ये पचपन हजार रुपए सिर्फ ये इन तीन डिपार्टमेंट का नहीं है, इसके अलावा भी कहीं खर्चा हो रहा है। समझ रहे हो बात को? अब दूसरे का निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, ये पहले का हो गया, दूसरे का मैं इधर निकाल देता हूं। पचपन हजार रुपए खर्चा है सर, और किस पे, बीस हजार, बीस लाख पचास हजार पे, और एक चाहिए हमें पांच लाख, तो पचपन हजार डिवाइडेड बाय बीस लाख पचास हजार इंटू में चौदह हजार चार सौ सतासी कह लो, चार सौ अठासी कह लो, आपकी मर्जी है। थर्ड वाले का कैसे निकलेगा सर? थर्ड वाले का अगेन पचपन हजार डिवाइड करेंगे हम बीस लाख पचास हजार और मल्टीप्लाई कर, जगह नहीं है इसलिए ऐसे लिख देता हूं, तीन पचास। बताइए क्या आ रहा है, नौ हजार तीन सौ नब्बे। पहले समझ में आया ये क्या कर रहे हैं हम? तो यानी सर अब इन तीनों को अगर आप जोड़ोगे ना तो पचपन हजार नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा पचपन हजार? पचपन हजार तो सर ढेर सारा एक्सपेंस है, वो सिर्फ इस तीन डिपार्टमेंट के खर्चे नहीं है, इस तीन के अलावा भी होंगे। क्या कहता है ये, the indirect expense for the month of January including those relating to other department, मतलब इससे तो रिलेटेड है, इसके अलावा और भी होगा जो नहीं बता रहा, तभी तो आपको सेल्स इसने बीस लाख पचास हजार दिया है। यानी जो अदर डिपार्टमेंट के भी जो हमारे सेल्स होंगे उन सभी को और इस डिपार्टमेंट के भी सेल्स को टोटल मिला के जो हमारा बन रहा है बीस लाख पचास हजार। हमने इस डिपार्टमेंट के सेल्स के अकॉर्डिंग उस खर्चे को क्या कर लिया, प्रपोर्शनेट कर दिया। ठीक है, तो यहां पे आ जाएगा हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंस क्या आ जाएगा, बारह हजार और चौदह हजार और तिरानवे नब्बे। क्लियर है यहां तक? अब सर यहां पे कहता है स्टॉक रिजर्व भी है, कहता है कि trading and profit and loss ascertain gross profit on net profit after making 10% reserve stock at the end of each department. Sir opening पे नहीं है रिजर्व, किस पे है? क्लोजिंग। जब कुछ ना बोला जाए कि किस पे रिजर्व है तो दोनों पे है। अगर बोला जाए ना स्टॉक पे रिजर्व है तब तो सर स्टॉक ये भी है और ये भी है, समझ रहे हो बात? अगर बोला जाए एट द एंड वाले पे तो आपको पता चल गया क्लियर, क्लियरली किसकी बात चल रही है, क्लोजिंग की। ठीक है, तो अब आ जाते हैं हम फटाफट से। यहां पे उसने ग्रॉस प्रॉफिट का रेट भी दे रखा है सर। सर जीपी का रेट 50, 40 और 30, तो मतलब मैं इन सब का ग्रॉस प्रॉफिट निकाल सकता हूं। अगर जीपी की बात करें तो इसका होगा कितने परसेंट, 50%, तो कितना आ जाएगा हमारा दो लाख पच्चीस। इसका कितना होगा 40%, तो पांच चालीस का 40% कितना होगा दो लाख। तीसरे का कितना होगा तीन पचास का तीन एक लाख, ये आ गया। सर अगर इसको हम पूरा सॉल्व ही क-, हमारा मेन मुद्दा तो यही होता था निकालना, और ये वाला तो सवाल में दे रखा है, तो यहां पे अब जो निकलेगा ना वो निकलेगा क्लोजिंग स्टॉक, जो कि निकलने वाला है बैलेंसिंग फिगर, समझे? तो अब क्या करेंगे हम, बीस हजार सॉरी दो लाख तीन लाख और चालीस पांच सौ और two two five, seven sixty five five hundred, seven sixty five minus चार पचास, क्लोजिंग स्टॉक आ गया तीन लाख पंद्रह हजार पांच सौ, समझे? ऐसे दूसरे का देख लेते हैं, टू एट्टी चालीस हजार तीस चार सौ दो ग्यारह छः सौ, दो ग्यारह छः सौ या छः हजार है, मैंने इक्कीस लाख सोलह हजार लिख दिया है, तो कितना था दो सोलह ना, ये गलत डिजिट आ गया, दो लाख सोलह हजार, ठीक है।
तो इसका टोटल बन रहा है सर पाँच लाख छियासठ हजार five sixty six four hundred minus five forty, छब्बीस, ये, ये चालीस हजार है, चार लाख है, और क्वेश्चन में चालीस है, और प्रिंटिंग एरर रह गया होगा, कोई बात नहीं, यहाँ दो के बाद पॉइंट भी कॉमा लगा रखा है, हम तो इसके हिसाब से चल रहे हैं ना, चलने दो फिर, आपको करना होगा तो कर ही लोगे आप तो, ठीक है ना। आगे देखते हैं, पंद्रह हजार माइनस में तीन सत्तर दो सौ, ठीक है। अब जो इसका स्टॉक रिजर्व निकलेगा वो इस अकाउंट में थोड़ी जाता है, वो तो कहाँ जाता है, जर्नल, जो कि हम लास्ट में कर लेंगे, अभी रुक जाओ। यहां से जीपी आ जाएगा। हालांकि प्रॉफ-, ट्रेडिंग प्रॉफिट यहीं तक बोला था, फाइनल प्रॉफिट नहीं बोला, लेकिन हम फिर भी बना रहे हैं। आपके ये बुक से मैच नहीं होगा सवाल, क्योंकि इसमें मिसप्रिंट था थोड़ा सा, जो अभी बताया बच्चों ने कि सर चालीस हजार के जगह पे चार लाख होगा, आप उसको ऐसे कर लीजिए, वहां चेंज करेंगे सारा ठीक हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। टू नेट प्रॉफिट दो लाख पच्चीस हजार, हाँ वो अलग जर्नल में निकालेंगे ना, स्टॉक रिजर्व की तो जगह है जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस में। ये एक लाख पाँच हजार है, तो दो पच्चीस माइनस एक सौ बीस तिहत्तर, ये आ गया two one two nine two seven, दो लाख सोलह हजार माइनस में one four four double eight, one double four double eight, two zero one five one two, ये आ गया एक लाख पाँच हजार माइनस में तिरानवे नब्बे, ये आ गया हमारा पचानवे छः सौ दस।
यहां तक समझ में आया? पहले यहां तक देख लीजिए। सर टोटल का कॉलम नहीं बनाना, आपकी इच्छा है टोटल का कॉलम आप बनाएं ना बनाएं, वो आपके ऊपर टोटल डिपेंड छोड़ दिया। बनाना चाहते हो तो बना लो, क्योंकि एक जगह और है वो बन जाएगा अगर मेरे पास लगा स्पेस। वैसे टोटल से एग्जामिनर को कोई लेना देना नहीं है, और आप ये भी ऑब्जर्व करोगे टोटल से आपका कोई फायदा भी ज़्यादातर जनरली नहीं होता है, वो तो सिर्फ हम अपने लिए बना लेते हैं कि इसी कॉलम में हो जाए वो, ठीक है ना। तो चलिए अब एक बना लेते हैं जर्नल पी एंड एल। तो जर्नल पी एंड एल के लिए हम आते हैं अगले पेज पे। ये आ गया जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस। तो सबसे पहले बाय साइड में आ जाएगा नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट किससे आएगा सर? एक रेडियो है, रेफ्रिजरेटर है और वॉशिंग मशीन है। तो इनका आ गया two lakh twelve thousand nine twenty seven, two lakh twelve thousand nine twenty seven, और एक का आ गया two lakh fifteen hundred twelve. ये ज़्यादा नहीं लग रहा मुझे, अच्छा ठीक है, two lakh fifteen hundred twelve, और एक का आ गया हमारा ninety five six ten, ninety five six one zero, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू स्टॉक सर किस किस पे, अगेन रेडियो पे, रेफ्रिजरेटर पे और वॉशिंग पे। कहता है दस परसेंट निकालो, यानी इससे मुश्किल वाले पॉइंट तो हमने कर ही लिया है जिसके अंदर हम खुद ही परसेंटेज निकालते हैं और खुद ही पता करते हैं। यहां तो डायरेक्ट परसेंटेज दे रहा है ये, तो भैया दस परसेंट निकालोगे तो तीन लाख पंद्रह हजार पाँच सौ का ये आ जाएगा इकतीस पाँच सौ पचास, इकतीस हजार पाँच सौ पचास। इसके बाद दूसरे का गलत आपके बुक से मैच नहीं होगा क्योंकि वहां पे एरर है छब्बीस चालीस, मैं अपने हिसाब से लेके चल रहा हूं इसको, तो ये आ गया हमारा छब्बीस चालीस। इसके बाद आ गया three seven zero two double zero का टेन परसेंट, ये आ गया हमारा सैंतीस जीरो बीस। सर टोटल आ गया इकतीस पाँच पाँच।
ये आ गया इकहत्तर दो सौ दस और यहाँ आएगा to net profit two one two nine two seven two zero one five one two nine five six one zero five one double zero four nine five one double zero four nine five one double zero four nine minus में seven one two one zero that is आपका आ गया four three double eight three nine. बताइए कोई डाउट? ये प्रॉफिट बुक से मैच नहीं होगा। अगेन मैं बता देता हूं क्यों नहीं होगा, क्योंकि हमने परचेज के फिगर को चार लाख जो क्वेश्चन में था उसके अकॉर्डिंग किया है, मिसप्रिंट क्वेश्चन में आंसर बता रहे हैं तो हमने आंसर को देखा नहीं, उसके अकॉर्डिंग किया है। क्लियर है? बताइए कोई डाउट? ये था आपके बुक का क्वेश्चन नंबर थ्री। टोटल ज्यादा सवाल नहीं है इस बुक में, इस बुक में आपके साथ आठ सवाल है। दिखाना एक बार किताब, सात या आठ सवाल है, जिसमें मैं चार होमवर्क में देने वाला हूं और मैं पांच भी दे देता हूं होमवर्क में। चार पांच होगा तो ठीक, नहीं तो मैं तो कराऊंगा ही। चार पांच होमवर्क में देते हैं और टोटल कितने, आठ ही हैं, कितने हैं, दस है, सब में एक ही है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ भी होमवर्क में लिख लीजिए, क्योंकि ये इस टाइप का क्वेश्चन हम ऑलरेडी पहले ही, पहला ही क्वेश्चन डन किया था, शायद वही तो नहीं है, देख लेता हूँ। क्वेश्चन मैंने कर दिया चार पांच और क्वेश्चन नंबर आठ, आठ के बाद नौ, यानी अगली क्लास में खत्म कर देंगे इसको, यानी अगली क्लास कल ही है, रेगुलर क्लास ले रहे हैं तो। अब बता दीजिए किसका क्या डाउट है जो बच्चे लाइव क्लास में हैं।